क्या Vodafone Idea बंद हो जाएगी? क्या Vodafone Idea का शेयर डीलिस्ट हो जाएगा? क्या टेलीकम्युनिकेशन सेगमेंट के अंदर में सिर्फ दो ही कंपनी रह जाएगी, जियो और एयरटेल? आज इस वीडियो में हम इन सभी चीजों पे बात करने वाले हैं, तो चलिए शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ca pinkesh thakrani और आप देख रहे हैं money mug. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्वार्टर फोर रिजल्ट बहुत ही चिंताजनक आया है Vodafone Idea के लिए और इसका शेयर 10% तक लगभग आज नीचे गिर गया। और आप देख सकते हैं काफी समय से यही कयास लगाए जा रहे हैं कि भाई ये कंपनी जो है बंद ना हो जाए, इसका शेयर डीलिस्ट ना हो जाए, कंपनी का भविष्य है या नहीं है। और कंपनी के लोगों ने भी ये कहा है कई बार कि अगर उनको एजीआर पेमेंट्स के लिए जो है कहा गया, यानी एजीआर पेमेंट्स उनको करनी पड़ी तो कंपनी का जो है भविष्य नहीं है, उनको बिजनेस बंद करना पड़ सकता है। क्वार्टर फोर एफ वाई ट्वेंटी वन के अंदर में कंपनी का लॉस 7000 करोड़ रुपीस का आया। जी हाँ दोस्तों, 7000 करोड़ रुपीस इस as good as one billion dollar, एक बिलियन डॉलर के करीब का इनका लॉस है। और ये लगातार 11वें क्वार्टर में इनका लॉस रहा है, लगभग 11वें क्वार्टर में इनका लॉस रहा है। और पिछला क्वार्टर भी इनके लिए अच्छा नहीं था, लगभग 4500 करोड़ रुपए का लॉस था। अगर पिछले साल के क्वार्टर फोर के नतीजे देखें तो वहां पर भी अच्छा खासा लॉस था, 11,000 करोड़ का लॉस था। थोड़ा बहुत लोगों ने कहा कि क्वार्टर फोर जो है एक अच्छा था, मतलब इन टर्म्स ऑफ एक्सपेक्टेशन से थोड़ा जो है ज़्यादा अच्छा था, लेकिन रेवेन्यू फ्रंट पे जो है कंपनी ने का, अ, कुछ अच्छा नहीं किया। कंपनी ने रेवेन्यू लगभग पिछले जो क्वार्टर है, दिसंबर का क्वार्टर है, उससे इसका रेवेन्यू भी डाउन हुआ, 10,000 करोड़ के नीचे का जो है रेवेन्यू क्वार्टर फोर के अंदर में दिखाई दिया। अब कई सारे ब्रोकरेज हाउसेस कह रहे हैं कि ये शेयर जो है यहां से नीचे आएगा और हो सकता है 5 रुपए पर पहुंच जाए। एक बार हमने 4 रुपए पर भी इसे देखा था, उस समय मैंने एक वीडियो भी बनाया था और वीडियो बनाने के बाद में 4 रुपए का वो शेयर जो है 12 रुपए तक गया था। लेकिन मैंने साफ-साफ कहा था ये आर और पार की कहानी है, ये पूरी तरह से तुक्का है। मुझे कंपनी के प्रॉस्पेक्ट्स पर जो है, उसके फाइनेंशियल्स पे, उसकी बैलेंस शीट देखकर जो है बड़ा ही you know, अ, ऐसा लगता है, बड़ी निगेटिविटी आती है। लेकिन, अ, आप समझ लीजिए आपको पूरा पैसा डूब जाएगा और आपने लगा दिए ऐसे पैसे, तो ठीक है, अगर उसने जो है आपको 300% रिटर्न दे दिया तो कोई, अ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो खैर अब जो है कुछ चीजें जो है साफ हो गई है। कंपनी की बैलेंस शीट की बात करें तो उसके ऊपर 1,80,300 करोड़ रुपए का बकाया है। ये एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है और इसके अंदर में स्पेक्ट्रम के जो चार्जेस है, डिफर्ड स्पेक्ट्रम के चार्जेस है, वो लगभग 96,000 करोड़ के हैं। बहुत बड़ा अमाउंट होता है। बायजूस आप खरीदने जाएंगे तो इतने रुपए में आपको बायजूस मिलेगा। तो 96,000 करोड़ रुपीस का एजीआर की इनकी लाइबिलिटी है 60,000 करोड़ रुपए की। पहले आइडिया की अलग थी, वोडाफोन की अलग थी, अभी दोनों मर्ज हो गए हैं तो 60,000 करोड़ रुपए की एजीआर की लाइबिलिटी इनके ऊपर है और बैंकों के 23,000 करोड़ रुपए इनके ऊपर है। इसमें यस बैंक भी है, एचडीएफसी बैंक भी है, इसमें आईडीएफसी फर्स्ट बैंक भी है, तो बैंकों का भी पैसा इसके अंदर में फंसा हुआ है।
अब कंपनी के एमडी या फिर कंपनी के जो बड़े टॉप मैनेजमेंट वाले लोग हैं भाई, उनके ज़रिए तो ये बातें समझ में आती है कि गवर्नमेंट किसी तरह से इनके एजीआर के ड्यूज़ को कैंसिल कर दे, किसी तरह से उनमें राहत दे दे, क्योंकि इनके कैलकुलेटेड ड्यूज़ कुछ और है, सुप्रीम कोर्ट से कोर्ट के माध्यम से जो ड्यूज़ इनके ऊपर बनते हैं वो कुछ और है। तो यहाँ पर एक थोड़ा सा जो है डिलेइंग टैक्टिक्स चल रही है कि किस तरह से जो है ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे इसको खींचा जा सके। लेकिन आप खुद सोचिए, जिस कंपनी के ऊपर में बताया जा रहा है कि एक लाख अस्सी हजार तीन सौ करोड़ रुपए बाकी है, मान लीजिए आप एक लाख करोड़ रुपए भी बाकी है, कंपनी का मार्केट कैप जो है छब्बीस हजार करोड़ है, कोई बैंक इनको फ्रेश लोन नहीं देना चाहेगी, बड़ा लोन नहीं देना चाहेगी, जो ऑलरेडी लोन है तो हो सकता है कि उसकी सुविधा जो है उनको थोड़ी बहुत की कर दी जाए। डेफिनेटली uh, इसमें जो ग्रुप है, बिरला ग्रुप इन्वॉल्व है इसके अंदर में, वोडाफोन ग्रुप इन्वॉल्व है इसके अंदर में, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत जो है यहाँ पर खींचा जा सकता है। लेकिन कब तक आप इतने बड़े बड़े लॉसेस को जो है क्वार्टर में आपका एक एक बिलियन डॉलर का लॉस आ रहा है। और कंपटीशन देखिए दूसरी जगह पर, कंपटीशन जियो से है, रिलायंस, भारती एयरटेल, भारती एयरटेल इंडिया के बाहर भी काम करता है, कैश फ्लोस अच्छे हैं, काफ़ी अच्छी व्यवस्था करके रखी, वो धीरे धीरे अपने एजीआर के ड्यूज पे भी कर रहे हैं, तो उसके सर्वाइवल का कोई क्वेश्चन नहीं है। यहाँ पर पाटली बुई एंड एसोसिएट्स ने, यानी कि जो उनके चार्ट अकाउंटेंट्स है, इन्होंने रिपोर्ट में लिख दिया है कि गोइंग कंसर्न, you know, जो गोइंग कंसर्न एक कॉन्सेप्ट होता है कि भैया कंपनी सर्वाइव कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, उस तरह की कमेंट्स इसके अंदर में डाल दी है। तो चिंता तो है, चिंता इस बात की है कि कंपनी रहेगी कि नहीं रहेगी, डिलिस्ट तो नहीं हो जाएगी, और अगर ये डिलिस्ट होती है तो दो ही कंपनी रह जाती है, जियो और एयरटेल। अब लाइबिलिटी बहुत बड़ी है और सवाल है इस सेक्टर में और इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। कंपनी बोलेगी हमने थ्री जी फोर जी में इन्वेस्टमेंट किया, भाई फाइव जी का जमाना आ रहा है, और आपकी एरिया में अगर जियो वाले आ गए, अगर एयरटेल वाले आ गए, तो आप कहाँ सर्विस दे पाओगे अपने सभी कस्टमर्स को। कस्टमर्स की जो एक्सपेक्टेशंस है वो लगातार बढ़ती चली जा रही है। अभी जियो की कुछ कुछ एरियाज के अंदर में जो है अच्छी कवरेज नहीं आती तो लोग एयरटेल की तरफ शिफ्ट हुए हैं। एयरटेल ने एक ऐड भी निकाला था जहां उसने कहा था कि जितने भी चेंज नंबर, जिन्होंने नंबर चेंज किया है, वहां पे तीन में से दो लोगों ने जो है एयरटेल को ऑप्ट किया है। तो कंपटीशन भी है इस मार्केट के अंदर में, मार्केट बड़ा है और आपकी कंपनी के पास में फ्रेश इन्वेस्टमेंट आपके पास में नहीं आ रहा है। आपने पच्चीस हजार करोड़ के लिए फंड रेजिंग के प्लान थे, लेकिन आपके पास में कोई इन्वेस्टर नहीं आया, ऐसा आपका कहना है, जो कि पब्लिक डोमेन में चीजें बताई हुई है। यहाँ पर कई सारी बड़ी बड़ी संस्थाओं ने, जैसे बात कर ले हम लोग जेपी मॉर्गन चेस की, या फिर जो है गोल्डमैन सैक्स की, या फिर बात कर ले क्रेडिट सुइस की, इन्होंने सबने डाउन ट्रेंड का ही जो है यहाँ पर संकेत दिया है। साढ़े सात का टारगेट, पांच का टारगेट, चार का टारगेट, इस तरह के यहाँ पे टारगेट चल रहे हैं। और कंपनी ने भी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को अगले साल आने वाले आठ हजार करोड़ के स्पेक्ट्रम पेमेंट को और डिफर करने की बात की है। अब देखिए भाई, आपके फेवर में चीज़ें नहीं दिख रही है यहाँ पर, आपके फेवर में यहाँ पर चीज़ें नहीं दिख रही है, तो इसीलिए यहाँ पर बहुत बड़ी अनसर्टेनिटी है। और ऑडिटर ने अगर ये कहा है गोइंग कंसर्न जो कमेंट है ये बहुत ही एक्सेप्शनल केसेस के अंदर में जाता है, ये मैनेजमेंट से डिस्कस करने के बाद जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके पास में शेयर्स है तो आप इसको बेच सकते हैं, वेट कर सकते हैं कि वही शेयर आप जो है चार रुपए में खरीद लें या फिर किसी दूसरी कंपनी में आप इसको लगा लें, क्योंकि उम्मीदें यहाँ पर बहुत कम है और कुछ भी एकदम चमत्कार टाइप का होने की जो है चीज़ें यहाँ पर नहीं दिख रही है। और जितने भी आगे के आने वाले इनके प्रॉफिट्स है उस पर भी जो है एक कट जो है दिख रहा है, साफ-साफ यहाँ पर दिख रहा है। और एक अंडर इन्वेस्टमेंट एक बहुत बड़ा कंसर्न है जो कंपनी जो है नहीं सरवाइव कर पाएगी, नहीं जो है पैसा डाल पाएगी। और जहाँ पर हम लोग बात करते हैं वोडाफोन ग्रुप की भी, तो ऐसा सुनने में आया है कि शायद यूरोप वाली जो कंपनी है, उनका यूरोप पे जो बिजनेस है वहाँ पर भी इतना एडिक्वेट दम नहीं है कि वो इंडिया बिजनेस के अंदर में पैसे डाले। हालांकि मुझे ऐसा लगता है कि इनको पूरा पैसा वापस करना ही पड़ेगा। बिरला ग्रुप के रेपुटेशन का सवाल हो जाएगा, बैंकों का पैसा वापस करना पड़ेगा, गवर्नमेंट भी मेरे ख्याल से पूरे एजीआर के ड्यूज इनसे वसूलेगी, इनके एसेट्स को बिकवाएगी ही। रीज़न उसके पीछे बहुत साफ है, बाकी लोग एजीआर के ड्यूज भर रहे हैं तो इनको क्यों ना, क्यों किस तरह की छूट दी जाए, इनको किसी भी तरह की छूट नहीं मिलेगी। और ये जो एजीआर के ड्यूज थे ये 10 साल तक एक आप कह सकते हैं कि फ्रॉड चल रहा था या कुछ और चल रहा था कि 10 साल तक ये लोग पे नहीं कर रहे थे। किसके पैसे थे ये पैसे? आप नहीं भर रहे थे, इसीलिए आपके प्रॉफिट ज़्यादा आ रहे थे, इसीलिए आपके शेयर होल्डर्स को जो है आपके शेयर्स में जो है बढ़ोतरी मिल रही थी दाम के अंदर में। ये गवर्नमेंट का लॉस था, ये पब्लिक का लॉस था। अब ये तो आपको भरने पड़ेंगे और आप बस इसको डिले कर सकते हैं और इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है। तो अगर ये शेयर जो है चार रुपए के नीचे आता है फिर से, मे बी तीन रुपए आ जाए, तो उस समय जो है मैं सोच सकता हूँ फिर से यहाँ पर एक तुक्का लगाने की कि भैया ठीक है, आया राम गया राम करके अब शेयर्स में डाल दिए, हो सकता है कि डबल हो जाए पैसा, तब देखेंगे। लेकिन जब बारह का लक्ष्य आया था तो मैंने अपने वीडियो में कहा था कि इसको बेच दे, एंड बेचने के बाद में ये नीचे ही है, उसके बाद से बीच में थोड़ा बहुत ऊपर गया था, लेकिन फिर से खरीदने की इच्छा नहीं हुई। लेकिन कंपनी में बहुत प्रॉब्लम्स है। हाँ, वैल्यूएशन फ्रंट पे और चीज़ें हो सकती है, लेकिन किसी शेयर में अटक के रह जाना ये ठीक नहीं है। अगर भाव बहुत ही सस्ता मिलता है, चार रुपये पाँच रुपये, तो भाई पैसा डालने का मतलब भी होता है। जैसे कई ए डी ए जी की कंपनीज के अंदर में लोग पैसा डाल रहे हैं, कंपनी में बहुत ज़्यादा डेट है, हालांकि वो एक अच्छा इन्वेस्टमेंट, ऐसा अच्छा इन्वेस्टर आपको नहीं करना चाहिए और इसमें भी नहीं करना चाहिए। लेकिन यस, प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा है। अगर आपको लगता है कि यहाँ से कुछ यू टर्न होगा तो ऐसी संभावनाएं बिल्कुल भी नहीं दिख रही है। कैसा लगा आपको ये वीडियो जरूर से जरूर बताइएगा कमेंट करके। आपकी कमेंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी और टॉपिक पे भी आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। इसी तरह के और वीडियोस के साथ मैं आता रहूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।